क्या बात है, क्या बात है। ओह, तुम लोग आ गए। और चलो मैं बंद करो ये सब। तो देवी और सज्जनों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सभी लोग मजामा होंगे और स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में, जहाँ पर आज मैं तुम्हें कुछ ऐसी चीजें बताने वाला हूँ जो या तो सिर्फ जावा एडिशन में है या तो सिर्फ Bedrock edition में। मतलब आज हम इन दोनों एडिशन को कंपेयर करने वाले हैं कि कौन सा बढ़िया है। तो ज्यादा समय को बर्बाद नहीं करते और फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं, क्योंकि बाद में मुझे मुजरा देखने भी जाना है। Bedrock edition में अगर स्केलेटन हमारे तीर मारता है तो हमारे लगने के बाद पता नहीं वो कहाँ गायब हो जाते हैं, कहीं वो हमारे प्लेयर के ब्लैक होल में तो।
मेरा लंड क्या?
लेकिन वहीं जावा एडिशन में अगर स्केलेटन हमें तीर मारता है तो वो हमारी बॉडी पर फिर भी दिखाई देते हैं। वो ये कहाँ गलत जगह मार रहा है बे? लगता है Bedrock edition के कुत्ते कुछ ज्यादा ही भूखे हैं, क्योंकि बेडरॉक में डॉग्स हर टाइप की फिश खा लेते हैं, भले ही वो रॉ हो, कुक हो या फिर पफर फिश ही क्यों ना हो। लेकिन वहीं जावा में ये खाते ही नहीं है, इनके अलग ही नखरे हैं। हट। अगर तुम नोटिस करोगे तो जावा एडिशन में अगर हम कुछ भी खाते हैं तो हमारी हेल्थ बहुत जल्दी रिकवर होती है, जो कि अच्छी बात है। लेकिन वहीं पॉकेट एडिशन में आ, भाई जब तक ये पूरी होती है मैं अपनी गर्लफ्रेंड से बात करके आता हूँ। एक मिनट, मेरी तो गर्लफ्रेंड ही नहीं है। बेडरॉक में अगर हम कॉब वेब के ऊपर पेंटिंग लगाने की कोशिश करते हैं तो वो लगती नहीं है, आधी चीजें तो यहाँ काम ही नहीं करती। वहीं जावा में अगर हम कॉब वेब के ऊपर पेंटिंग लगाते हैं तो वो लग जाती है और हम इसके आर पार भी जा सकते हैं, बिल्कुल समुराई की तरह। और अब मैं यहाँ छुप के आराम से किसी की भी एमएमएस बना सकता हूँ। काश ये चीज रियल लाइफ में काम करती फिर तो। खैर मैं अच्छा बच्चा हूँ, मुझे ऐसे मत देखो। अगर हम दोनों एडिशन में कंपेयर करेंगे तो Bedrock edition में चलते वक्त हमारे प्लेयर के हाथ कुछ ज्यादा ही हिलते हैं, लगता है पूरे दिन हिलाता है अपना हाथ। अगर तुम किसी भी जानवर को मारते हो तो मत मारा करो, ये गंदी बात होती है। खैर अगर हम जावा एडिशन में किसी भी मॉब को मारते हैं तो मरने पर वो इंस्टेंट एक्सपी ड्रॉप कर देता है, पर वहीं Bedrock edition में मारने के बाद पहले उसके मरने का इंतजार करो, तब जाके वो एक्सपी ड्रॉप करता है। भाई इतना इंतजार कौन करता है यार। खैर इंतजार तो मैं भी कर रहा हूँ कि मेरे भी हंड्रेड के हो जाएं, तो प्लीज सब्सक्राइब करो यार। Happy birthday to you, happy birthday to you. चलिए ले अब तेरा गिफ्ट। जावा एडिशन में हम केक्स को स्टैक नहीं कर सकते, हमें हर नए केक को एक नई इन्वेंट्री स्लॉट में रखना पड़ता है। वहीं बेडरॉक में हम इन्हें स्टैक कर सकते हैं। भला ये क्या नाइंसाफी है। जावा में अगर हम एक स्केलेटन के एरो को शील्ड से रोकने की कोशिश करते हैं तो वो एरो वहीं नीचे गिर के मर जाता है, मरियल साला।
इतना चुभने लगा हूँ सबको।
लेकिन वहीं बेडरॉक में अगर हम ऐसा करते हैं तो वो एरो रिफ्लेक्ट होके वापस उसी के जाके पड़ता है। ये देखो भाई, ये चीज जावा में भी होनी चाहिए यार। वैसे तो मॉब हेड इतना कुछ खास आइटम नहीं है, लेकिन इसे लेने का तरीका कुछ ज्यादा ही कैजुअल है। पहले एक क्रीपर को पकड़ो, उसे लाइटनिंग से चार्ज करो, फिर इसे ले जाके उस मॉब के पास फोड़ो, तब जाके वो मिलता है। लेकिन बेडरॉक में इसे लेने का तरीका जावा से तो आसान ही है, क्योंकि बेडरॉक में अगर हम एक चार्ज क्रीपर के साथ एक से ज्यादा मॉब्स को फोड़ते हैं तो वो हमें सभी मॉब्स के हेड दे देता है। लेकिन वही जावा में हम एक चार्ज क्रीपर के साथ भले कितने मॉब फोड़ लें, वो फिर भी किसी एक मॉब का ही हेड देता है। सारी मेहनत कूड़े में चली गई बहन। पीसफुल मोड में कभी भी कोई भी हॉस्टाइल मॉब स्पॉन नहीं होता है, और ये चीज जावा में तो काम करती है, लेकिन शायद पॉकेट में नहीं, क्योंकि अगर हम वहाँ पर पिगलिन ब्रूड, इवोकर और विंडिकेटर को स्पॉन करते हैं तो पीसफुल मोड में भी स्पॉन हो जाते हैं।
क्या रे भिकमंग्या?
मोजैंग, ये कहाँ से शांति प्रिय मॉब लग रहे हैं तुम्हें? अगर हम इस बड़े सर वाली मछली एल्डर गार्डियन के सामने इनविजिबिलिटी का पोशन पी के जाते हैं तो जावा एडिशन में तो हमें नहीं देख पाता, भले ही हम इसके सामने नंगा नाच क्यों ना कर लें, लेकिन वहीं बेडरॉक में ये हमें इनविजिबिलिटी के बाद भी देख लेता है। जावा एडिशन में जब भी घास अपने मुंह से विमल थूकती है उसका मुंह ग्लो नहीं करता है, लेकिन वही बेडरॉक में घास का मुंह ग्लो करता है। ये देखो, अगर हम एक विच हट में जाते हैं तो उसका कल्ड्रन जावा एडिशन में तो हमेशा खाली रहता है, लेकिन वहीं बेडरॉक में हमें इसमें पोशन मिल जाता है। हाँ वो बात अलग है, ये पोशन हमेशा पॉइजन ही होता है। खैर अच्छा ही है, मेरे जहर खाने के दिन तो आ ही गए हैं, जिंदगी में कुछ अच्छा होता ही कब है। भाई ये फीचर जावा में क्यों नहीं है यार? बेडरॉक में अगर हम किसी भी विलेजर के साथ ट्रेड करते हैं तो उसके अगले लेवल की ट्रेड्स उसकी इन्वेंट्री में वहीं शो हो जाती हैं। वहीं जावा में हमें पहले उसे अपग्रेड ही करना पड़ता है। यार मोजैंग इसे जावा में भी दे दो प्लीज, कम से कम ये बेचारे विलेजर तो नहीं मरेंगे मेरे से। जावा में अगर हम एक फ्लावर को बोन मिल करते हैं तो कुछ होता ही नहीं है, वहीं बेडरॉक में उसके आसपास और ऐसे फ्लावर ग्रो हो जाते हैं। अब जाके यही फूल अपनी क्रश को दे दो, क्या पता वो तुमसे पटी जाए। हमेशा नेगेटिव मत सोचो। विजयी भवा।
देख देख कैसे खड़ा हुआ देख।
वैसे तो मुझे बच्चे बड़े ही पसंद हैं, लेकिन जब वो रोते हैं मेरा दिमाग डमरू की तरह बजने लग जाता है, मन करता है उठा के फेंक दूं। अगर हम दोनों एडिशन के बेबी विलेजर्स को कंपेयर करें तो बेडरॉक के बेबी विलेजर का सर जावा वाले से थोड़ा सा बड़ा होता है। ये देखो, लगता है बचपन से जेई नीट की तैयारी कर रहा है। वैसे तो मैं मछली नहीं खाता, मैं वेजिटेरियन हूँ, लेकिन अगर हम जावा एडिशन में मछली पकड़ते हैं तो उसकी फिशिंग रॉड की ड्यूरेबिलिटी सिर्फ 64 होती है, वहीं बेडरॉक की फिशिंग रॉड की ड्यूरेबिलिटी 384 होती है। भाई प्रोटीन पाउडर खाती है क्या ये? और वहीं जावा में फिशिंग रॉड की टिप 2D texture की होती है, वहीं पॉकेट में ये 3D texture की है। जावा एडिशन में अगर हम किसी म्यूजिक डिस्क को एक साथ एक से ज्यादा जूक बॉक्स में चलाते हैं तो वो चलती रहती है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं। लेकिन वहीं बेडरॉक में अगर हम ऐसा करते हैं तो पहले वाला जूक बॉक्स ही बंद हो जाता है। भाई ये बेडरॉक का एक फीचर पूरे जावा एडिशन में भारी है। अगर हम अपने गेम में मारा पीटी करते हैं तो जावा एडिशन में हमारे क्रॉस हेयर के नीचे कूल डाउन बार आता है, जिसमें एक हिट मारने पर जब तक वो बार नहीं हटता तुम कितने हिट मार लो सामने वाली चीज को लगेंगे ही नहीं। वहीं बेडरॉक में ऐसा कोई कूल डाउन ही नहीं है, यानी हम किसी के भी घपाघप मार सकते हैं। भाई ये क्या बात हुई यार? मुझे एक बात बताओ, पॉज का मतलब क्या होता है? रोकना, राइट? लेकिन ऐसा सिर्फ जावा एडिशन में होता है, क्योंकि बेडरॉक में अगर हम अपने गेम को पॉज करते हैं तो बैकग्राउंड में फिर भी चलता रहता है। भाई मोजैंग, पॉज का मतलब रोकना होता है, चलाना नहीं। अब मेरा गला दुख गया है बोल बोल के। तो चलो आज की इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। अगर तुम्हें पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल पे नहीं हो तो यार सब्सक्राइब कर लो, और इस पे हजार लाइक तो यार तुम करवा ही दोगे। तो मैं चलता हूँ, तुम मेरी और वीडियोस देखो, मैं मिलता हूँ तुमसे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय बाबा की।